दोस्तों, एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है आपके यूपीएससी एग्जाम के लिए। हर साल बहुत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्रीकल्चर सेक्टर से। आइए शुरुआत करते हैं इस सेक्टर की। पहला क्वेश्चन है हमारे पास केमिकल फर्टिलाइजर के ऊपर, और यहां पर आपसे करेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है। At present the retail price of chemical fertilizer is market driven, not administered by government. दूसरा है ammonia which is an output of urea is produced from natural gas. तीसरी स्टेटमेंट है आपके पास sulphur which is a raw material for phosphoric acid fertilizer is a by product of refinery oil. अब यहां पे आपको पता होना चाहिए कि एक न्यू यूरिया पॉलिसी आई थी 2015 में, उसके अकॉर्डिंग अभी भी गवर्नमेंट कहीं ना कहीं जो आपके फर्टिलाइजर्स है उनके प्राइसेस को कंट्रोल करती है। अब क्योंकि यूरिया के प्राइसेस गवर्नमेंट कंट्रोल करती है तो फर्टिलाइजर मार्केट ड्रिवन तो हो नहीं सकते क्योंकि वहां पर सब्सिडीज मिलती हैं, तो इस वजह से आपकी पहली स्टेटमेंट गलत हो जाती है। अब अगर आपकी पहली स्टेटमेंट गलत है तो आपका ए ऑप्शन चला गया और डी भी चला गया। उसके अलावा ये जो सल्फर है ये रॉ मटेरियल यूज करते हैं हम फॉस्फोरिक एसिड में, और ये आपका बाय प्रोडक्ट है रिफाइनरी ऑयल्स का, तो इस वजह से आपकी थर्ड स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। अब सेकंड स्टेटमेंट ठीक है या नहीं इससे फर्क नहीं पड़ता, because दोनों ही ऑप्शन में हमारे पास सेकंड स्टेटमेंट ठीक थी। अब एक बार देख लेते हैं कि यहां पर क्या गिवन है। Ammonia which is an output of urea is produced from natural gas, तो यहां पर आपका आंसर आ जाएगा बी ऑप्शन। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पे इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि एग्रीकल्चर सेक्टर में पब्लिक इन्वेस्टमेंट क्या है India में। देखिए, सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि पब्लिक इन्वेस्टमेंट होती क्या है। अब जहां पे आप गवर्नमेंट का पैसा लगाते हैं या ये कह लीजिए पब्लिक का पैसा लगाते हैं और उससे कोई एसेट या कैपिटल जनरेट होता है ना, सोशल एसेट या कैपिटल, उसे कहते हैं हम पब्लिक इन्वेस्टमेंट। अब यहां पर आप देखिए किन किन चीजों में ऐसा हो रहा है। देखिए, अगर हम फिक्स कर दें एमएसपी तो इससे कोई एसेट थोड़ी क्रिएट हो रहा है, तो हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट तो गलत होगी। अब अगर हमें फर्स्ट स्टेटमेंट का पता है कि वो गलत है तो ऑप्शन ए भी एलिमिनेट हो गया, बी भी हो गया और डी भी हो गया। ऑल्दो हमारा सही आंसर आ चुका है, लेकिन बाकी स्टेटमेंट को एक बार देख लेते हैं। यहां पर सेकंड स्टेटमेंट में कहा है कि कंप्यूटराइज करना चाहते हैं हम प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट Society को, तो इससे आपका एक एसेट क्रिएट हो रहा है, तो बिल्कुल ये इसमें आएगा। दूसरा है सोशल कैपिटल डेवलपमेंट में, अब यहां पर भी एसेट्स क्रिएट हो रहे हैं ना, तो इस वजह से ये भी इसमें काउंट होगा। चौथी स्टेटमेंट में आपसे फ्री इलेक्ट्रिसिटी देने की बात की गई है, यहां पर यह तो गलत हो गया क्योंकि यहां पर कोई एसेट नहीं क्रिएट हो रहा है। उसके अलावा लोन वेवियर के बारे में बात की गई है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत होगी, यहां पे भी कोई एसेट क्रिएट नहीं हो रहा है। अगर छठवीं स्टेटमेंट की बात करें तो यहां पर कोल्ड स्टोरेज बन रही है, इस वजह से दूसरी, तीसरी और छठवीं स्टेटमेंट ठीक है और आंसर बन जाता है सी ऑप्शन।
अब यहां पे आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के बारे में और आपसे पूछा गया कि इनको आप किस चीजों के लिए यूज कर सकते हैं। एक बार हम स्टेटमेंट देख लेते हैं और फिर लॉजिकल आंसर पे चलेंगे। देखिए, पहला है working capital for maintenance of farm asset, दूसरा है परचेज करने के लिए कंबाइंड हार्वेस्टर्स, ट्रैक्टर और mini trucks, consumption requirement of farms household, post harvest expenses, last है आपका construction of family houses and setting up of village cold storage. अब एक चीज बताइए, एक छोटा सा पर्सन, मतलब एक छोटा सा किसान जिसके पास किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के अंडर एक कार्ड बना है, क्या उसकी इतनी कार्ड लिमिट होगी कि वो कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी एक विलेज लेवल पे डेवलप कर सके? या यहां पर किसानों को अपना घर बनाने के लिए पैसा दिया जाता हो? तो पांचवी स्टेटमेंट तो लॉजिकली यहां पे गलत हो जाती है। अब क्योंकि पांचवी स्टेटमेंट गलत है तो यहां पर देखिए आपका ए ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, सी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया और डी भी, तो आंसर बना बी ऑप्शन। अब यहां पे आपको यह चीज समझनी है कि आपको सेकंड स्टेटमेंट शायद ठीक लग भी रही थी, बट ट्रक्स परचेज करने के लिए गवर्नमेंट इस चीज के अंडर पैसा नहीं देगा। हो सकता है ट्रैक्टर और कंबाइनर के लिए फिर भी देता हो, बट ट्रक लॉजिकल आंसर नहीं था यहां पे। तो इस वजह से आंसर बी हमारा बिल्कुल दुरुस्त है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पे आपको कुछ स्टेटमेंट दे रखी है और आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करने के लिए कहा है। पहले स्टेटमेंट में आपको यह कहा गया है कि जैसे सीरियल्स है, पल्सेस है, ऑयल्स है, अगर इनका एमएसपी डिक्लेयर होता है तो यहां पर गवर्नमेंट अनलिमिटेडली प्रोक्योर कर सकती है आपकी इन सभी चीजों को। तो एक चीज बताइए, अगर आपकी बफर स्टॉक की एक लिमिट है, मतलब आप एक्स अमाउंट ऑफ अनाज को स्टोर करके रख सकते हैं, तो क्या आप उससे ज्यादा परचेज करेंगे? बिल्कुल भी नहीं। तो अगर हमारे बफर स्टॉक की एक लिमिट है तो हमारे परचेजिंग पावर पे भी एक लिमिट होगी। तो यहां पर आप फर्स्ट स्टेटमेंट को गलत कर दीजिए। अगली स्टेटमेंट पे चलते हैं। In case of cereal and pulses MSP is fixed in any state और UT at a level to which the market price will never rise. अब ऐसा थोड़ी होता है, हम यहां पर बफर प्रोवाइड करते हैं आपके किसानों को, जहां पर हम ये देखते हैं कि अगर बम्पर प्रोडक्शन हो जाए किसी चीज की तो उससे किसानों को लॉस ना हो। तो हम इस तरह से तो प्राइस डिसाइड नहीं करते कि जहां पर आपके प्राइसेस बहुत ज्यादा हाइक कर दें हम, क्योंकि अगर वो सामान मार्केट में जाएगा तो बाकी कंज्यूमर्स के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ेगा। तो इस वजह से ये सेकंड स्टेटमेंट आपकी क्या हो जाती है, गलत हो जाती है यहाँ पे। तो इसका आंसर बन गया नाइदर वन नॉट टू, तो आंसर डी ऑप्शन। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पे आपसे पूछा गया कि economic cost of a food grain to FCI is minimum support price and bonus paid to the farmer plus. अब देखिए यहां पे आपसे कहा गया कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ओनली। अब इसके अलावा और भी तो बहुत सी कॉस्ट इसमें जुड़ी हो सकती है ना।
इंटरेस्ट कॉस्ट ओनली, तो यहां पर यह भी आंसर नहीं बनता और यह भी नहीं बनता लॉजिकली। अब यहां पे आपको तीसरी स्टेटमेंट में कहा गया है procurement incidental and distribution cost. अब एक चीज समझिए कि जो एफसीआई फूड ग्रेन्स वगैरह खरीदती है ये पीडीएस स्कीम के अंडर डिस्ट्रीब्यूट होती है, तो कहीं ना कहीं उसकी डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट, मतलब वो स्टेट्स को कहां कहां सामान भेजना है उसकी कॉस्ट भी कौन बेयर करेगा, आपका एफसीआई। प्रोक्योरमेंट के टाइम पे जिस तरह की कॉस्ट होगी, जैसे स्टोरेज की हो या किसी तरह की कॉस्ट हो, तो वो भी बेयर कौन करेगा, आपका एफसीआई। तो इस वजह से जो economic cost of food grain है उसमें ये सब कुछ इंक्लूड होगा आपका। जैसे डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट पहले और दूसरे ऑप्शन में गिवन नहीं था। उसके अलावा अगर बात की जाए चौथे ऑप्शन की, तो यहां पर गोडाउन चार्जेस के बारे में तो बात की गई है, बट डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट के बारे में बात नहीं की गई, तो इस वजह से ये आपका फोर्थ ऑप्शन भी एलिमिनेट हो जाता है। तो आंसर है इसका सी ऑप्शन। अब यहां पर आपसे इंपोर्ट रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए एक चीज समझिए, आपको यहां पर लॉन्ग पीरियड के ट्रेंड के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब आपसे किसी इंपोर्ट के बारे में बात की जाए या ऐसे किसी चीज के बारे में पूछा जाएगा जिसकी फिगर में रिसेंटली कोई चेंज देखा गया हो, तो यहां पर आपसे पूछा गया among the agriculture commodity imported by India, which of the following account the highest import in term of value in last 5 year. अब देखिए यहां पर है पहला spices, fresh fruits, pulses and vegetable oil. अब देखिए एक चीज समझिए, अक्सर यहां पर India में दालों के प्राइस और वेजिटेबल ऑयल के प्राइसेस में उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। अब अगर आपको याद हो, पीछे हमारी बहस हुई थी म्यांमार से, जब हमने 370 हटाया था तो म्यांमार बहुत कुछ बोल रहा था, तो हमने वहां से इंपोर्ट होने वाले वेजिटेबल ऑयल के ऊपर टैक्स इंक्रीज कर दिया था। तो यहां पर आप ये बात समझिए कि पल्सेस और वेजिटेबल ऑयल में से कोई एक हो सकता है, फ्रेश फ्रूट और स्पाइसेस में से तो नहीं। अब अगर आप लॉजिकली चले कि India में क्रूड ऑयल के बाद तीसरी या चौथी सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हम इंपोर्ट करते हैं वो है वेजिटेबल ऑयल, तो आपका आंसर बिल्कुल परफेक्टली आ सकता था। तो यहां पे आपका आंसर है डी ऑप्शन। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। With the reference to land reform in independent India, which one of the following statement is correct? अब यहां पे आपको पोस्ट इंडिपेंडेंस का एक क्वेश्चन दिया गया है, बट इसे आप इकोनॉमी से रिलेट कर सकते हैं। पहली स्टेटमेंट है ceiling law were aimed at family household and not individual house holding. अरे भैया यहां पे फैमिली हाउस होल्डिंग के ऊपर कोई लिमिट नहीं थी, वेयर एज इंडिविजुअल के ऊपर लिमिट थी। तो यहां पे आपकी पहली स्टेटमेंट क्या हो जाती है, गलत हो जाती है।
The major aim of land reform was to provide agriculture land to all the landless. बिल्कुल, जब विनोबा भावे जी ने भूदान योजना स्टार्ट की थी तो उसका एम यही था कि गरीब तबके को, टेनेंट्स को, या आप ये कह लीजिए लैंडलेस लेबरर्स को, उनको लैंड मिल सके, यही तो एम था भूदान योजना का। तो इस वजह से आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाता है। आइए बाकी ऑप्शन भी देख लेते हैं एक बार। Result in cultivation of cash crop as predominant form of cultivation. अब यहां पर कैश क्रॉप का क्या लेना देना है, हमने तो फूड क्रॉप्स के ऊपर ध्यान दिया था क्योंकि हमारे पास फूड नहीं था खाने को, तो इस वजह से सी ऑप्शन तो गलत हो जाता है। Land reform permitted no exemption to ceiling limits. अब यहां पे एक चीज बताइए आप, जो बैरन लैंड है वो भी तो एग्जम्प्टेड था, फॉरेस्ट लैंड था वो भी तो एग्जम्प्टेड था, तो एक्सेप्शन तो वहां पर थे, तो इस वजह से डी ऑप्शन भी आपका गलत हो जाता है। तो आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पे आपसे एक बार फिर से इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है और मैं एक बार फिर से कह रहा हूं आपको कम से कम यहां पर ट्रेंड के ऊपर फोकस करना चाहिए। Among the following which one is the largest exporter of rice in the world in the last 5 year. अब यहां पे आपको याद रखना है कि हमने चाइना को पछाड़ कर पहली बार ये गद्दी हासिल की थी, तो इसका आंसर चाइना नहीं India है। ऑल्दो आपने टेक्स्ट बुक या एनसीईआरटीज में चाइना पढ़ा होगा, लेकिन रिसेंट टाइम में अगर बात करें तो यहां पे इसका आंसर बनता है बी ऑप्शन। अब ऐसे तो आप किन किन चीजों के बारे में देख सकते हैं, तो आपके India ईयर बुक है ना, उनमें इस तरह के फैक्ट्स अमूमन दिए होते हैं। तो एग्रीकल्चर चैप्टर के बारे में एक बार आप वहां से थोड़ा बहुत पढ़ ले कि India का एक्सपोर्ट किसमें ज्यादा रहा है, किसमें कम रहा है। इससे आपको मेंस की भी आंसर राइटिंग में थोड़ी हेल्प मिलेगी और Prelims में आपके काफी फैक्ट्स सही हो जाएंगे। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पर आपसे एक बार फिर से एडिबल ऑयल के बारे में पूछा गया। The quantity of imported edible oil is more than domestic production of edible oil in last 5 year. अब देखिए, अगर आपको ये पता हो कि हम मोर देन 50% जो एडिबल ऑयल यूज करते हैं वो इंपोर्ट करते हैं, तो ये आपका क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही हो सकता था। The government does not impose any custom duty on all the imported edible oil as a special case. अब मान लीजिए अगर ऐसा हो कि हम किसी भी एडिबल ऑयल के इंपोर्ट के ऊपर कस्टम ड्यूटी नहीं लगा रहे, तो होगा क्या, आपकी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है कहीं ना कहीं उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि सरसों का तेल तो या मस्टर्ड ऑयल जो बोलते हैं हम, वो तो India में भी प्रोड्यूस होता है। अब India के फार्मर को नुकसान होगा तो वो सड़कों पे उतरेंगे। यहां पर लॉजिकल आंसर ये बनता है कि आपकी सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाती है, क्योंकि जैसे आपका मस्टर्ड है इसके ऊपर गवर्नमेंट 25% का टैक्स लगाती है, या जैसे सनफ्लावर सीड है इसके ऊपर 25% का टैक्स लगता है, क्रूड सोयाबीन ऑयल है इसके ऊपर 30% कस्टम ड्यूटी लगती है। तो इस वजह से मैं आपको ये कहूंगा कि ये जो आपकी सेकंड स्टेटमेंट है ये बिल्कुल गलत है और आंसर इसका बन जाएगा ए ऑप्शन। तो आज की वीडियो में इतना ही, कल हम फिर से कंटिन्यू करेंगे एग्रीकल्चर टॉपिक को। धन्यवाद।